Sweet&Spicy का परफेक्ट मिक्सचर है ये बंगाली स्टाइल पनीर की सब्जी। So yeah guys, welcome back to my channel. और आज हम बनाने वाले हैं बंगाली स्टाइल पनीर की सब्जी और ये टेस्टी होने के साथ ही इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे पनीर, प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची और दही भी चाहिए होगा जिसको वीडियो लेना मैं भूल गई। और फिर हम लेंगे काजू जिसको मैंने पानी में भिगो के रखा था। खड़े मसाले में हम लेंगे तेज़पत्ता, जीरा, दालचीनी, लौंग, इलायची और थोड़ी सी fresh cream. अब प्याज़, अदरक और लहसुन का हम एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे थोड़ा सा पानी ऐड करके। पानी बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है और इसमें आपको हरी मिर्ची भी ऐड नहीं करनी है, वो हम बाद में ऐड करेंगे। और सेम वे में हम काजू में थोड़ा सा पानी ऐड करके उसका भी एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। अब पैन में लेंगे हम थोड़ा सा ऑयल, आप चाहो तो इसमें घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और जैसे ही थोड़ा सा गर्म हो जाए इसमें खड़े मसाले ऐड कर देंगे। ध्यान रखिएगा खड़े मसाले जल ना जाए, इसलिए तेल जब थोड़ा गर्म हो तभी उसमें मसाले ऐड कर दो। और जब उसे सौंधी खुशबू आने लग जाए तब इसमें जो हमने प्याज का पेस्ट बनाया था ना वो ऐड कर दो। उसे पाँच मिनट कुक करने के बाद हम एक कटोरी में लेंगे दही और उसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर और जीरा पाउडर। धनिया पाउडर मैंने यहाँ दो चम्मच लिया है और जीरा पाउडर एक चम्मच। सो आपको टू इस टू वन के रेशियो में ये दोनों मसाले ऐड करने हैं और दही को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फिर इस दही के मिक्सचर को आपको ऐड कर देना है पैन में। ध्यान रखिएगा कि आपको बिल्कुल भी इसमें नमक का इस्तेमाल नहीं करना है और इसको तब तक स्टर करते रहना है जब तक इसमें बॉयल ना आ जाए, नहीं तो दही फट जाएगा और हमारी सब्ज़ी ख़राब हो जाएगी जो हम बिल्कुल नहीं चाहते। और जब एक बार बॉयल आ जाए तब इसमें नमक और थोड़ी सी चीनी ऐड कर दीजिए। मैंने यहाँ पे आधी चम्मच चीनी ऐड की है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी ज़्यादा या कम कर सकती हो। और फिर मैंने इसमें ऐड की दो हरी मिर्ची जिसको मैंने बीच से कट किया था, इससे एक स्पाइसी टेस्ट आता है जो बहुत अच्छा लगता है। अब हम इसको पाँच मिनट और कुक करेंगे और जब इसका ऑयल सेपरेट होने लग जाए ना तब हम इसमें ऐड कर देंगे काजू का जो हमने पेस्ट बनाया था वो और थोड़ी सी fresh cream. Fresh cream optional है, आप चाहो तो ऐड करो नहीं तो अवॉइड भी कर सकते हो। अब इस सब्जी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें ऐड कर देंगे पनीर। पनीर को आप चाहो तो शैलो फ्राई या डीप फ्राई भी कर सकते हो। मैंने यहाँ प्लेन पनीर ऐड किया है क्योंकि मुझे ये वैसे ही पसंद है। और ऊपर से ऐड करना है एक चम्मच घी, और घी को बिल्कुल भी अवॉइड मत करना, इससे एक बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है इस सब्जी में। और हमारी सब्जी है रेडी इंजॉय करने के लिए। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट्स में बताना कि आपको ये सब्जी कैसी लगी और नेक्स्ट सब्जी में कौन सी ट्राई करूँ, and share it with your loved ones. Thank.